बल्ले से मोहम्मद सिराज का अहम योगदान भारत की जीत के लिए बना वरदान, फैंस ने की सराहना। मोहम्मद सिराज ने पाकिस्तान के खिलाफ मुकाबले में भारत के लिए किफायती गेंदबाजी की, लेकिन उससे पहले उन्होंने बल्ले से अहम योगदान दिया था, जिससे टीम इंडिया को जीत मिली। मोहम्मद सिराज को पाकिस्तान के खिलाफ कोई विकेट तो नहीं मिला, लेकिन उन्होंने किफायती गेंदबाजी कर टीम को जीत दिलाने में मदद की। सिराज ने गेंद के साथ साथ बल्ले से भी भारत को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में पाकिस्तान के खिलाफ जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई। टीम इंडिया पहले बैटिंग करते हुए सिर्फ 119 रनों पर ऑल आउट हो गई थी, जिसमें सिराज ने टीम के लिए कई मुख्य बल्लेबाजों से ज़्यादा रन बनाए और इन्हीं अहम रनों ने टीम के लिए जीत का रास्ता खोला। फैंस सोशल मीडिया पर सिराज की सराहना कर रहे हैं। दरअसल न्यूयॉर्क की नासाउ काउंटी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले गए मुकाबले में पाकिस्तान ने टॉस जीतकर फील्डिंग करने का फैसला किया था। पहले बैटिंग के लिए टीम इंडिया 19 ओवर में सिर्फ 119 रनों पर ऑल आउट हो गई थी। टीम के लिए ऋषभ पंत ने 31 गेंदों में 6 चौकों की मदद से 42 रनों की सबसे बड़ी पारी खेली थी। वहीं अंत में नंबर 11 पर बैटिंग करने उतरे मोहम्मद सिराज ने 7 गेंदें खेलकर 7 रन बनाए। सिराज के यह रन टीम इंडिया के लिए बहुत काम आए, क्योंकि मैन इन ब्लू को 6 रनों की जीत मिली। सोशल मीडिया पर फैंस ने की सिराज की सराहना। सिराज ने भारत के लिए कई मुख्य बल्लेबाजों से ज़्यादा रन बनाए। दाएं हाथ के शिवम दुबे सिर्फ 3 रन बनाकर आउट हुए थे और रविंद्र जडेजा तो बिना खाता खोले ही पवेलियन लौट गए थे। हार्दिक पांड्या भी सिर्फ 7 रन ही बना सके थे। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव भी 7 रन तक ही पहुंच सके थे। इतना ही नहीं, विराट कोहली ने तो सिर्फ 4 रन बनाए थे। यानी सिराज ने विराट कोहली, शिवम दुबे और रविंद्र जडेजा से ज्यादा रन बनाकर टीम इंडिया के लिए बल्ले से अहम योगदान दिया। सिराज की इस छोटी लेकिन शानदार पारी की फैंस सोशल मीडिया पर जमकर सराहना कर रहे हैं।